Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ सृष्टि और आज हम पढ़ रहे हैं class8 का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है the summit with in. तो हम जानेंगे कि स्टोरी में क्या दिया गया है। सन 1965 में एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाले सफल भारतीय दल में एक सदस्य major S P H P Singh Ahluwalia थे और इस चैप्टर में वो हमें ये बताएंगे कि एवरेस्ट पर पहुंचकर उन्हें कैसा लगा था। उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है। तो एवरेस्ट पर खड़े होकर मेजर आहलूवालिया ने स्वयं को बहुत पोलाइट अनुभव किया। वो बहुत ज़्यादा थके हुए थे, लेकिन बहुत खुश होने की बजाय थोड़े से उदास थे और उसका कारण भी उन्हें नहीं पता था। वो ये सोच रहे थे कि इस उदासी का, उदासी का जो रीज़न है वो ये है कि अब चढ़ाई करने के लिए और ऊंची चोटी नहीं बची है, अब तो उन्हें नीचे ही उतरना है। आहलूवालिया कहते हैं कि एवरेस्ट पर चढ़ने के बाद उन्हें आनंद की एक ऐसी गहरी अनुभूति हुई कि पूरी लाइफ वो अनुभूति बनी रही, वो आनंद उन्होंने ज़िंदगी भर महसूस किया। उन्हें भगवान के प्रति कृतज्ञता का भी अनुभव हुआ। दूसरी चोटी आहलूवालिया एक चोटी पर चढ़ चुके थे, पर दूसरी चोटी के बारे में अब सोचने लगे, लेकिन यह मस्तिष्क की यानी कि सबसे अपर वाली चोटी थी। तो वो इस रिजल्ट पे पहुँचे कि किसी चोटी पर चढ़ने के लिए किसी व्यक्ति को, आ, तीन खास गुणों की आवश्यकता होती है और वो ये है कि उसके अंदर सहन शक्ति होनी चाहिए, वो बहुत दृढ़ होनी चा-, होना चाहिए और उसकी बहुत ज़्यादा इच्छा होनी चाहिए, इच्छा, इच्छा शक्ति जो है वो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। इन्हीं गुणों की सहायता से कोई व्यक्ति कठिनाइयों पर विजय प्राप्त कर पाता है। इस प्रकार किसी चोटी पर चढ़ना इन तीन गुणों की अभिव्यक्ति है। मतलब कि अगर आप कहते हैं ना कि तुमने कोई पहाड़ चढ़ा है क्या, तो इसीलिए कहा जाता है कि पहाड़ चढ़ने से इंसान बहुत कुछ सीखता है। तो यही कारण था कि, अ, जो बाधाएं होती हैं, ऑब्स्टिकल होते हैं, उनको पार करने में लोगों को मज़ा आता है, अच्छा लगता है। आहलूवालिया कहते हैं कि एक प्रश्न उठता है कि उन्होंने एवरेस्ट को ही क्यों चुना। वो कहते हैं कि सबसे पहला रीज़न तो यह है कि उन्हें हमेशा ही पहाड़ों से, पर्वतों से बहुत प्यार रहा। एवरेस्ट उनमें सबसे ऊंचा है, सबसे पावरफुल और खूबसूरत भी है। वहाँ पे पत्थर बर्फ से भीषण संघर्ष करना पड़ता है। अतः इस चोटी पर चढ़ने के बाद एक ऐसा काम करने का आनंद मिलता है जो बहुत थोड़े लोग कर पाते हैं। कुछ दूरी से चोटी को निहारते हुए आहलूवालिया किसी दूसरे संसार में पहुंच जाते हैं। उन्हें एक अवर्णनीय, एक बहुत गहरी अनुभूति जो कि सिक्रेटिव जैसी होती है, अनुभूति होती है। वास्तव में एवरेस्ट पर चढ़ाई करने में कठिनाइयाँ बहुत हैं, लेकिन यही बात उन्हें एवरेस्ट के प्रति आकर्षित करती है। ये चुनौती है कि रुका नहीं जाता, आपको चलना ही है। आहलूवालिया कहते हैं कि चुनौती में आने वाली कठिनाइयों के आह्वान को स्वीकार न करना एक असंभव बात थी। केवल शरीर की चढ़ाई ही नहीं थी ये, ये मन की चढ़ाई थी। सेटिस्फेक्शन होना चाहिए कि हाँ, हमने ये काम कर लिया। ये आध्यात्मिक भी था, भावनात्मक भी था, सिर्फ फिजिकल ही नहीं था।
पर्वतों की चढ़ाई हमें मित्रता का पाठ भी पढ़ाती है। उसका वो एग्ज़ाम्पल देते हैं कि चढ़ाई में दो व्यक्ति एक ही रस्सी पर होते हैं। एक रस्सी को कस के पकड़ता है और दूसरा कठोर बर्फ़ में पैर रखते हुए ऊपर चढ़ मतलब स्थान काटता हुआ चलता है। तो फिर वो रस्सी को बांधता है और दूसरा इंच इंच करके ऊपर चढ़ता है। तो प्रसिद्ध पर्वतारोहियों ने अन्य व्यक्तियों के द्वारा मिली सहायताओं के बारे में लिखा है। अकेला आदमी तो पर्वतारोहण के बारे में सोच भी नहीं सकता। केवल फ़िज़िकल प्रॉब्लम्स ही उसे नहीं रोकेंगी, बल्कि भावनात्मक परेशानियाँ भी रोक सकती हैं। और जब दो लोग होते हैं, तीन लोग होते हैं तो वो एक दूसरे का उत्साहवर्धन करते हैं कि भाई करो, ये काम करना अरे नहीं, हारना नहीं है। तो इसलिए एक आदमी को एवरेस्ट नहीं चढ़ना होता है, ये साथ में दल बनाकर ही करते हैं। एवरेस्ट से नीचे नज़र डालने पर जो आरोही यानी चढ़ने वाले को ऐसा लगता है कि अब जो है चढ़ना चाहिए। और ये मन और आत्मा को पवित्र बनाने वाला अनुभव होता है। और जो चढ़ रहा होता है वो भगवान के लिए सिर झुकाता है। आलूवालिया ने एवरेस्ट पर गुरु नानक का चित्र रखा, रावत ने दुर्गा देवी का और दोरजी ने बुद्ध का एक स्मृति चिन्ह वहाँ रखा। एडमंड हिलरी ने वहाँ पर एक क्रॉस को गाड़ा और उसके ऊपर स्तूप बना दिया। ये सारे चिन्ह किसी विजय के नहीं बल्कि श्रद्धा के थे। अतः एवरेस्ट पर होने का अनुभव किसी व्यक्ति को पूरी तरह बदल देता है। हर आदमी के अंदर एक पर्वत शिखर होता है। ये डरावना और असंभव आरोहण करने वाला है, फिर भी इस पर चढ़ाई नहीं चढ़ाई वही व्यक्ति कर सकता है, अन्य कोई नहीं, मतलब जिसके अंदर है कि हाँ वो कर लेगा। इस आंतरिक शिखर पर चढ़ना एवरेस्ट पर चढ़ने के समान है। प्रभाव समान ही होते हैं, दोनों आरोहण आपको बदल देते हैं। आंतरिक शिखर शायद एवरेस्ट से अधिक ऊँचा हो। बहुत अच्छा चैप्टर था, मुझे बहुत बहुत पसंद आया। और हम इससे सीख सकते हैं कि जीवन में कितनी भी प्रॉब्लम्स आएँ, कितनी भी परेशानियाँ, यानी कि कितने भी ऊँचे ऊँचे पहाड़ हमें दिखें, अगर हम दृढ़ हैं, अगर हम उस काम को करना चाहते हैं तो हम कर लेंगे, कर सकते हैं। तो प्रेरणा मिली होगी आपको ये पार्ट पढ़ के और समझ में भी आया होगा। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। Please subscribe my channel for more videos. Thank you so much.